Good morning everybody, Success Point Deoband में आपका फिर से स्वागत है। आज हम इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं, कामागाटामारू प्रकरण। इससे इतिहास में काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं विभिन्न परीक्षाओं में। आज हम उन सब चीज़ों पर भी एक बहुत ही डिटेल में चर्चा करेंगे जो किताबों में कम लिखी गई हैं इसके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखना, कामागाटामारू, एक तो ये क्वेश्चन आता है सिंपली कि कामागाटामारू क्या था। ये एक जापानी शिप का नाम था, एक जहाज़ का नाम था जो किराए पर लिया गया था। और ये घटना कब और कहाँ पर हुई थी? उन्नीस सौ चौदह में हुई थी। और ये शिप जापान से वैंकूवर तट पर जाना था, यानी कि हांगकांग से या जापान से कह सकते हैं वैंकूवर पर। थोड़ा हम इसके लोकेशन के मैप के बारे में चर्चा कर लेते हैं पहले। देखना, जो आ, साउथ अमेरिका महाद्वीप, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप हो जाएगा। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में एक तो अमेरिका देश ही हो जाएगा, यहाँ पर कनाडा, इनके बीच में क्या आ जाएगा, कैरिबियन देश होते हैं, जैसे कैरिबियन कंट्रीज जिसको हम वेस्ट इंडीज भी कहते हैं, या फिर जहाँ पर पानामा सिटी भी है, पानामा नहर, ये क्या आ जाएगा, कैरिबियन। और साउथ अमेरिका में कौन कौन से आते हैं, जैसे ब्राज़ील, अर्जेंटीना, उरुग्वे, पैराग्वे, ये सूरीनाम, ये सब किस में होंगे, साउथ अमेरिका में। और ये क्या हो जाएगा, नॉर्थ अमेरिका। इसका जो एक तटवर्ती एक राज्य होगा ये ब्रिटिश कोलंबिया। ब्रिटिश कोलंबिया का एक बंदरगाह था, एक डॉकयार्ड बना हुआ था वैंकूवर में, तो शिप को यहाँ पर पहुँचना था। और <clears throat> इस तरफ अगर देखते हैं ये क्या आ जाएगा, रसिया, फिर नीचे चाइना, इंडिया, है ना। इंडिया में एक नाम आएगा उसमें पश्चिम बंगाल में bajbaj टापू। तो हमें कहाँ से जाना था, हांगकांग से। हांगकांग से हमें यात्रा पूरी करनी थी कहाँ, वैंकूवर तट तट पर। इसके बीच में आ जाएगा प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशियन। तो पैसिफिक ओशियन से हमें ये यात्रा पूरी करनी थी हांगकांग से। तो इसके जो नेता थे कौन से, गुरुदत्त सिंह। गुरुदत्त या gurdeet singh एक ही नाम है, और ये एक व्यापारी थे। उस टाइम पर गुरुदत्त सिंह कहाँ थे, हांगकांग में। हांगकांग में ये यात्रा जब शुरू हुई थी मार्च मार्च में इन्होंने एक शिप किराए पर लिया था और यहाँ से चार अप्रैल को ये स्टार्ट की थी यात्रा, चार अप्रैल सन उन्नीस सौ चौदह में। और यात्री कब पहुंचे थे यहाँ पर, तेईस मार्च को, सॉरी तेईस मई, तेईस मई उन्नीस सौ चौदह को ये जहाज यहाँ पर पहुंचा वैंकूवर तट पर। इसमें तीन सौ छिहत्तर लोग थे शामिल, जबकि पैंतीस को ही परमिशन मिली थी। देखना घटना ये क्यों हुई थी। एक तो <clears throat> कनाडा में ऐसा कानून बना हुआ था कि कोई भी भारतीय कोई भी भारतीय किसी अन्य देश से, मतलब जो सीधे भारत से ना आया हो, वो कनाडा में नहीं जा सकता। मान लो अगर हमें जाना था श्रीलंका से और कनाडा में जाना था, तो श्रीलंका, ये इंडियन कोई श्रीलंका से नहीं जा सकता था, ऐसा कानून नहीं था। मतलब हमें यात्रा ये एक ही पड़ाव में पूरी करनी थी। लेकिन जो शिप थे, जहाज़ थे, वो इतने विकसित नहीं थे, वो स्टीम से चलने वाले थे, भाप से चलने वाले जहाज़ थे। ये हमने किराए पर लिया था। तो <clears throat> सन उन्नीस सौ तेरह में एक कानून बना था जो कनाडा की सरकार ने बनाया था कि ऐसे भारतीय, ऐसे पैंतीस भारतीय जो सीधे भारत से ना आए हों, वो किसी और देश से हो, होते हुए आए हों, उनकी परमिशन मिली थी। पैंतीस लोगों की परमिशन। ये कौन थे? जो भारत से ना आए हों सीधे, डायरेक्ट इंडिया से नहीं, वो इंडियन किसी और देश में रहते हों, जैसे हांगकांग में रहते थे भारतीय, हांगकांग से जा सकते हैं कितने? पैंतीस। लेकिन इसमें कितने गए थे? तीन सौ छिहत्तर लोग। तीन सौ छिहत्तर में कौन थे? तीन सौ बीस इसमें सिख लोग थे, सिख, और चौबीस इसमें मुस्लिम लोग थे, मुस्लिम, और बारह सदस्य इसमें हो जाएंगे जो हिंदू सभा के सदस्य थे। तो टोटल कितने हो जाएंगे? तीन सौ चालीस थे सिख लोग, तीन सौ चालीस, चार दो छः सात, तीन सौ छिहत्तर, तो तीन सौ छिहत्तर परमिशन कितने को मिली थी? और पैंतीस लोगों को। पैंतीस भारतीय ऐसे थे जो भारत से ना आकर किसी और देश से आ सकते हैं, ऐसा उन्नीस सौ तेरह में ऐसी परमिशन दी थी जो कनाडा सरकार ने नियम एक बनाया था। <clears throat> यहाँ पर देखते हैं तो कामागाटामारू क्या था? एक शिप का नाम था जो जापान का शिप था। अच्छा, गुरदीत या गुरुदत्त सिंह इसके नेता थे, ये लेकर पहुंचे थे और इन्होंने किराए पर लिया था एक शिप। ये शिप किस देश का था? जापान का। किराए पर कहाँ से लिया? हांगकांग से। और किसके माध्यम से लिया? एक जर्मनी शिप एजेंट थे जिसका नाम था बुने, मिस्टर बुने। मिस्टर बुने कौन थे? जर्मन के शिप एजेंट। इनके माध्यम से लिया था गुरुदत्त सिंह ने या गुरदूत सिंह ने, गुरदीत, सॉरी गुरदीत और गुरुदत्त एक ही नाम है दोनों ये। अच्छा, और यात्रा अपनी कब शुरू की इन्होंने? मार्च में। मार्च में यात्रा की और उसके बाद में जापान में पहुंचे, यानी कि अप्रैल में निकले थे हम यहाँ से, अप्रैल में, और मई में हम वहाँ पर पहुंचे, मई दो सॉरी उन्नीस सौ चौदह में। किसके माध्यम से शिप लिया था किराए पर? ये मिस्टर बोने। मिस्टर बोने कौन थे? जर्मन के शिप एजेंट। जहाज कहाँ का था और ये जापान का, ठीक है ना। और कहाँ से यात्रा शुरू की थी? बैंकूवर, इससे हांगकांग से, हांगकांग से बैंकूवर तट के लिए। बैंकूवर किस राज्य में आए गए? ब्रिटिश कोलंबिया, एक राज्य है ब्रिटिश कोलंबिया।
ब्रिटिश कोलंबिया
सर
है ना, ब्रिटिश कोलंबिया तटवर्ती राज्य यानी कि अमेरिका और कनाडा के सीमा पर होगा राज्य। इसका एक बंदरगाह था, यहाँ पर पहुंचना था हमें। क्या चीज़ है,
ये ब्रिटिश क्यों है सर?
इस पर ब्रिटेन का कब्जा था। यहाँ पर जो देश था ना ब्रिटेन, जैसे उसका उपनिवेश था ये राज्य, है ना, वहाँ पर जाना था हमें। <clears throat> किसके माध्यम से लिया गया? मिस्टर बूने के। और इनके साथ में कौन गया? गुरुदत्त सिंह के साथ में भगवान सिंह और बरकतुल्ला। इन्होंने जब अपनी यात्रा शुरू की तो लगभग दो महीने का इनको समय लगा वहाँ पर पहुँचने में। जैसे वैंकूवर के तट पर शिप पहुँचता है तो इन्होंने नारेबाजी की, है ना, इन क्रांतिकारियों ने नारेबाजी की तो शिप को वहीं पर रोक लिया गया वैंकूवर के तट पर। यहाँ की सरकार ने अब उनको नहीं उतरने दिया। सिर्फ इसमें से चौबीस लोग ही वहाँ पर पहुँचे। टोटल कितने पहुँचे थे यहाँ पर? तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ छिहत्तर में से चौबीस लोगों को ही उतरने की मान्यता दी गई कि चौबीस लोग कनाडा में जा सकते हैं। इनके पास अब राशन भी खत्म हो गया था, तो ये फिर वहाँ से वापस कर दी गई। ब्रिटिश सरकार, ये कनाडा सरकार ने इनको वापस भेज दिया। और आपको अगर याद हो कि प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था, first world war, first world war में आ, ये उन्नीस सौ चौदह से और उन्नीस सौ अठारह तक चार वर्ष के लिए चला था। उस टाइम पर जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था, अब ये स्टार्ट हुआ था, तो ब्रिटिश सरकार ने जो यात्री वहाँ पर वापस आने थे ना, बैंकोर से कहाँ आना था इनको, हांगकांग में, लेकिन ये हांगकांग में ना आकर ये कहाँ पर आए, इंडिया में आए। और इंडिया में bajbaj एक टापू है यहाँ पर, कलकत्ता का एक टापू bajbaj टापू पर सत्ताईस अप्रैल उन्नीस सौ चौदह को पहुँचे। यहाँ पर आना कहाँ था इन्हें वापस, बैंकोर से हांगकांग। लेकिन भारतीय क्रांतिकारियों को ब्रिटिश सरकार ने ये आदेश दिया कि वो किसी देश में नहीं स्टे करेंगे, कहीं पर नहीं रुकेंगे, सीधे वो इंडिया में आएंगे। क्योंकि क्रांतिकारियों से उनको डर था कि कहीं कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। तो ये कहाँ पर पहुँचे, कलकत्ता के bajbaj टापू पर। जैसे ही यहाँ पर आए फिर इन्होंने नारेबाजी शुरू की क्रांतिकारियों ने, और वहाँ पर पुलिस की झड़प में लगभग अट्ठारह या उन्नीस लोग मारे गए। और इसमें चूंकि ज़्यादा सिख लोग थे तो सिखों को पंजाब भेजना था, करीब दो सौ एक या दो सौ दो लोगों का ट्रेन का इंतजाम किया गया, लेकिन उसमें वो नहीं गए, है ना, कुछ वहीं पर रुके, वो जाना नहीं चाहते थे। इसमें जो ये लोग मारे गए, अब इसकी जांच के लिए जो कनाडा में ये सब हरकत हुई थी, इसकी जांच के लिए एक शोर समिति बनाई गई। शोर समिति कहाँ पर बनी? आ, कनाडा में। इसके अलावा जो विरोध किया गया इस घटना का, ये अमेरिका में भी किया गया था। तो शोर समिति में जो सदस्य थे, एक तो इसमें हुसैन बने थे, हुसैन रहीम। शोर समिति का गठन किया गया उन्नीस उन्नीस सौ चौदह में। ये कहाँ पर हुआ था? कनाडा में। इसी को हम तटीय समिति बोलते हैं। तो कनाडा में इसका एक गठन किया गया और इसमें कौन कौन सदस्य थे? हुसैन रहीम, बलवंत सिंह और सोहन लाल पाठक ना। एक सोहन सिंह भाकना पढ़ेंगे, वो ghadar party से संबंधित है।
ये तो किसने, कनाडा में जो विरोध किया गया था। इसके अलावा जो अमेरिका में विरोध हुआ, वहाँ पर ghadar party थी। ghadar party किसने बनाई थी? लाला हरदयाल ने। लाला हरदयाल थे, उसमें सोहन सिंह भाकना थे और बरकतुल्ला भी वहीं पहुंच जाते हैं। इन्होंने अमेरिका में एक मुहिम चलाई इस कनाडा सरकार के खिलाफ कि वहाँ पर जो ये इनको प्रवेश क्यों नहीं होने दिया। तो क्वेश्चन अगर इसमें आता है कि कितने लोगों को परमिशन मिली थी, पैंतीस को, थर्टी फाइव। थर्टी फाइव कौन थे? क्रांतिकारी, जो सीधे भारत से ना आए हों, है ना, किसी और देश में रहते हों। पहली बात तो वहाँ पर बैन था कि कोई भी ऐसा प्रवासी यहाँ पर नहीं आएगा जो एक से अधिक यात्रा का पड़ाव रखता हो, है ना। यानी कि अगर हमें श्रीलंका से या किसी और देश से जाना था और कहीं हमें स्टे करना था, हम इंडिया से चले और रसिया में हमने स्टे किया, फिर वहाँ पर जाएंगे, चूँकि यात्रा में पड़ाव भी देना था, तो हम ऐसे नहीं जा सकते थे। उन्नीस सौ तेरह में कानून बनाया, वहाँ की कोर्ट ने एक आदेश दिया कि ऐसे भारतीय जो किसी अन्य देश में रह सक रहते हैं उनमें से पैंतीस ही आ सकते हैं, थर्टी फाइव। ये भी भारतीयों ने एक गलती की कि यहाँ पर तीन सौ छिहत्तर लोग पहुँचे थे, जबकि परमिशन कितनी, थर्टी फाइव को मिली थी। और यहाँ पर परमिशन नहीं दी गई फिर उतरने के लिए, कितनों को दिया गया यहाँ पर प्रवेश, चौबीस को, चौबीस को। तो चौबीस इसमें क्रांतिकारी ये वैंकूवर पहुँचे थे और यहाँ पर जब इन्होंने फिर हंगामा किया तो इनको वापस कर दिया गया। और ये हांगकांग ना आकर कहाँ पर आए, फिर इंडिया में आए। इंडिया में किस टापू का क्या नाम है, bajbaj टापू पर। bajbaj टापू पर पुलिस की झड़प में अट्ठारह या उन्नीस लोगों की मृत्यु हुई, बाकी और लोग घायल हुए। उनको उनके निर्धारित स्थान पर भेजना था, ज़्यादा जैसे सिख थे तो उन्हें पंजाब भेजना था, लेकिन वहाँ पर वो जाने के लिए तैयार नहीं थे। तो किस डेट में यात्रा शुरू की, चार अप्रैल उन्नीस सौ चौदह को यात्रा शुरू की। वैंकूवर कब पहुँचे, तेईस मई उन्नीस सौ चौदह को। ये वापस रिटर्न कब आए, सत्ताईस सितंबर सन उन्नीस सौ चौदह को। एक तो ये तीनों डेट्स आपको याद रखनी है। दूसरा, आ, इसके लिए जो समिति बनी थी, शोर समिति, तो शोर समिति ये ऐसे उन्होंने दावा किया कि उनको मुआवजा मिलना चाहिए जो पीड़ित थे, जो घायल हुए या जो जिनकी मृत्यु हुई है उनके आश्रितों को। शोर समिति गठित की गई, उसके सदस्य कौन कौन थे। बाद में अभी हाल ही की घटना है इसकी, जब ये सौ वर्ष पूरे होते हैं इस घटना के, तो भारत सरकार ने एक सिक्के जारी किए थे, मेमोरियल, जो स्मृति के रूप में जारी किए जाते हैं किसी के। एक तो पाँच रुपये का सिक्का जारी किया और एक सौ रुपये का सिक्का जारी किया था। ये भारत सरकार ने इनकी याद में सिक्के जारी किए थे जो मेमोरियल होंगे, किसी वाचनालय या फिर किसी म्यूजियम में रखे जाएंगे। ये तो दो हज़ार चौदह में किया था, है ना, उसके सौ वर्ष पूरे होने पर। और कनाडा की सरकार ने जो वहाँ के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे justin trudeau, justin trudeau ने एक सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगी थी दो हज़ार सोलह में कि कामागाटामारू की हम माफ़ी मांगते हैं, वो गलती हुई थी कनाडा सरकार से। लेकिन यहाँ पर एक डाक टिकट भी जारी किया गया, कनाडा में डाक टिकट जारी हुआ है।
तो डाक टिकट ये कब कब जारी किया गया? दो हज़ार चौदह में कनाडा में किया गया था, कनाडा। और भारत में क्या हुआ था दो हज़ार चौदह में? यहाँ पर सिक्के जारी किए गए थे, पाँच रुपये का सिक्का और सौ रुपये का सिक्का, जो मेमोरियल होंगे। और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ने दो हज़ार सोलह में सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगी थी। तो ये कनाडा, इसका कामागाटामारू ये प्रकरण था सारा।
सर,
इसमें कोई क्वेश्चन पूछना है पूछ सकते हैं आप। हाँ जी
जब ये घटना घटित हुई थी तो कनाडा में कौन सी सरकार थी तब?
जी। वहाँ पर एक ये लिबरल सरकार थी, उदारवादी जैसे होती है ना, उदार सरकार थी। तो उसी ने दरअसल ये जो वैंकूवर है ये ब्रिटिश कोलंबिया के नाम से जाना जाएगा। यहाँ पर एक ब्रिटेन का उपनिवेश था, इसलिए जाना चाहते थे वहाँ, है ना। तो एक तो इसमें डेट याद रखनी है, चार अप्रैल को और तेईस मई को वहाँ पर पहुँचे। और रिटर्न जब ये आए, ये हांगकांग ना आकर कहाँ पर आए, इसमें bajbaj टापू पर। डेट क्या थी इसकी? सत्ताईस सितंबर, ठीक है ना। और इसमें तीन सौ छिहत्तर लोग गए थे। कितनों को परमिशन मिली थी? पैंतीस, पैंतीस, थर्टी फाइव जो जाने थे ना हांगकांग से, वो पैंतीस लोग जाने थे, लेकिन ये गए तीन सौ छिहत्तर लोग वहाँ पर, जिसमें सिख लोग सबसे अधिक थे।
चौबीस को।
और वहाँ जो परमिशन दी गई उतरने के लिए टापू पर जैसे ही पहुँचे, क्योंकि दो महीने तक वहीं पर खड़ा रहा शिप, तो इसमें चौबीस को दी गई थी, ट्वेंटी फोर को, पैंतीस को तो यहाँ से परमिशन मिली। जब वहाँ हंगामा इन्होंने किया, नारेबाजी की, तो चौबीस को उतरने की परमिशन दी गई, बाकी को वापस भेज दिया गया था। इन्हीं ट्वेंटी फोर में थे ना जो इनको शोर समिति का वो बनाया गया सदस्य, हेड बनाया गया था उसका, ये था। <clears throat> और अर्जुन जी कुछ और? अच्छा, मिस्टर बोने, ये तो मिस्टर बोने था जो जर्मन का निवासी था और हांगकांग में रहता था, इसके माध्यम से शिप लिया गया था।
सर
कहीं पर बुक्स में लिखा हुआ है कि ये शिप किसने खरीदा था, गुरुदत्त सिंह ने, या किराए पर लिया था या खरीदना, एक ही बात मानेंगे उस टाइम पर, है ना। मिस्टर बोने जर्मन के नागरिक थे, हांगकांग में रहते थे और शिप जापान का था ये, है ना। जब यहाँ से यात्रा शुरू की, ये हांगकांग, जब ये हांगकांग से चला था उस टाइम पर तीन सौ छिहत्तर लोग नहीं थे। ये तो जापान में जैसे पहुंचता है शिप, याकोहामा एक जगह, याकोहामा, याकोहामा से कुछ क्रांतिकारी यहाँ से साथ हुए थे, है ना। और ये इस तरीके से पहुंचेगा वहाँ पर जी। और
सर जैसे कि ब्रिटेन ने अमेरिका जैसे बड़े देश पर भी वो किया है शासन, तो ऐसे जैसे कि रूस, चाइना, इन पर भी किया है क्या?
हाँ जी जी, इनमें एक अलग सरकार थी, चाइना भी और रसिया भी, मतलब कह सकते हैं कि यूरोप के और जो एशिया के अधिकांश देश उसके कब्जे में थे, उनके उपनिवेश थे वो, है ना। हांगकांग उस टाइम पर चाइना के कब्जे में था, है ना। और जापान से होते हुए रास्ता गया था। मैप में अगर देखते हैं ना, जो वर्ल्ड मैप देखेंगे उसमें पहले इधर ये बनाया गया है, है ना, उल्टा दिया गया है मैप ये। तो फिर देखते हैं कि जापान तो पूरब में है और ये हांगकांग पश्चिम में आएगा। जब हमें पश्चिम में जाएंगे तो जापान क्यों जाएंगे फिर, है ना। तो मैप को थोड़ा उल्टा करके देखना है हमें।
मैप क्या होता है दरअसल, इधर तो एशिया दिखाया गया कि जैसे जापान, कोरिया, उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया, चाइना, इंडिया, ये सब, और यहाँ पर क्या फिर अमेरिका महाद्वीप आ जाएगा जिसमें साउथ अमेरिका और उत्तरी अमेरिका। लेकिन इस मैप को अगर हम ऐसे गोलाई में मिला दें तो ये पोर्शन है ना लेफ्ट साइड का और राइट साइड का आपस में मिलेंगे, वहाँ से यात्रा नज़दीक होगी। वो जो हमें यात्रा सबसे दूर लगती है ना इसमें सन्नी, इधर क्या है दिखाते हैं मैप में, जापान दिखाते हैं, उगते सूरज का देश जापान, और यहाँ पर दिखाते हैं फिर मैक्सिको और इसका कनाडा का भाग। तो कनाडा और जापान सबसे अधिक दूरी पर हैं, लेकिन मैप को अगर मिलाया जाए तो अब ये नज़दीक आ जाएंगे पीछे से। पृथ्वी तो गोल है, हम जो देखते हैं उसमें चार्ट पर जो दिखाए गए वो तो खोल कर दिखाते हैं मैप को, है ना, जबकि क्या वो गोलाई में होता है। तो ये पोर्शन और ये ये सबसे नज़दीक होते हैं, जबकि हमें मैप में सबसे अधिक दूर दिखाई देते हैं, ठीक है ना। तो मैप को हम इस टाइप से बनाएंगे, उससे क्लियर होगा फिर ये कि हांगकांग से गया था कहाँ पर, जापान में, उसके बाद में फिर वैंकूवर पहुँचा था, ये होता है जी। ठीक है जी, और कुछ तो ये ऐसे नोट करना।
सर, ये सिंगापुर और जापान उस टाइम पर एक ही थे या अलग अलग?
हाँ जी, सिंगापुर भी यहीं पर था। एक ये छोटे छोटे द्वीप होते हैं, है ना, तो द्वीपों से होते हुए जाता है सिंगापुर। जब हम पढ़ेंगे ना एक एस सी बोस के बारे में, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में, तो तो वहाँ सिंगापुर आएगा। उन्होंने एक सरकार बनाई थी अपनी, ये उन्नीस सौ पैंतालीस की घटना है। वही जो हम पढ़ेंगे नाइनटीन फोर्टीन की है घटना। ठीक है जी, ओके, ठीक है, ओके। तो ये मैं आशा करता हूँ आपकी समझ आया होगा, अगर नहीं तो कमेंट बॉक्स में आप लिख कर बताइएगा। Okay, thank you.